मी देवेंद्र गंगाधरराव फडणवीस ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की
मी अजित अनंतराव पवार।
रात के अंधेरे में राष्ट्रपति शासन हट जाता है।
ये धोखा Maharashtra की जनता और छत्रपति शिवाजी महाराज के विचारों के साथ हुआ है।
इस पत्र का आधार बनाकर सत्ता स्थापना की गई, वो विधायकों का पत्र का दुरुपयोग किया गया है।
तो पलट गई बाजी में स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ कुलदीप सिंह पठानिया। रात के अंधेरे में Maharashtra का रण भारतीय जनता पार्टी ने जीत लिया। एनसीपी के सहयोग के साथ सुबह सवेरे ही यह खबर आई, मुख्यमंत्री बन चुके हैं देवेंद्र फडणवीस, उसकी शपथ ले ली है और डिप्टी सीएम AjitPawar ने उसकी शपथ ले ली है। चलिए, क्या कुछ नाटक हुआ, हमारे साथ लगातार पैनल बना हुआ है। इस वक्त हमारे जो मेहमान हैं उनसे आपका तारुफ करवा दूं। देवेंद्र प्रमुख नेता बीजेपी, इसके अलावा परमेंद्र सेठी राजनीतिक विश्लेषक हमारे साथ जुड़े हुए हैं, राहुल लाल वरिष्ठ पत्रकार हैं ये, संदीप चौधरी हमारे साथ जुड़े हैं, राजनीतिक विशेषज्ञ हैं ये भी, और अकरम कादरी हमारे साथ जुड़े हैं। बड़ा जरूरी होगा इनका रिएक्शन लेना। Congress से ये हमारे साथ जुड़े हैं, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। शुरुआत करते हैं अकरम कादरी साहब, मैं सबसे पहले आपसे शुरुआत करना चाहूंगा। इतनी देर आपने लगा दी, दरअसल कल ऐसा हुआ कि कार्ड किसी और के नाम के छपे और सुबह उठे होते घोड़ी कोई और चढ़ गया। ये आपने इतनी देर क्यों लगा दी?
दरअसल आप इसको ऐसे भी कह दो कि मौजूदा सरकार ऐसी है कि किसी की दूसरे की बारात में दुल्हन लेके ही भाग सकते हैं लोग, और भागी नहीं तो लेके उठा के किडनैप करके भी ले जाएंगे। आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं।
अच्छा, हाँ,
दरअसल आप देख ही रहे हैं जब से ये जोड़ी जब से बैठी है क्या हो रहा है मणिपुर के अंदर, गोवा के अंदर, कर्नाटक के अंदर, किस तरह से संविधान की धज्जियाँ उठाई जा रही हैं।
हम्म
और मुझे बड़ा दुख होता है कि फिर वही मुख्यमंत्री संविधान की धज्जियाँ उड़ाते हैं और उसके बाद संविधान की ही शपथ लेते हैं।
हम्म
किस तरह से ये देश संविधान से चल रहा है और कैसे चलेगा, इस पर हम सबको सोचने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म नहीं, सोचने की जरूरत तो है। आपसे पहला सवाल ही मैंने आपसे ये पूछा कि आपको इन बातों का पूरा ज्ञान था, आपको पता है कि बिहार में कैसे आपने महागठबंधन में लड़ा था, उसके बाद फिर बीजेपी ने सरकार बनाई थी, कर्नाटक में आपने सरकार बनाई थी, फिर बीजेपी ने सरकार बनाई थी, गोवा में आप पहले नंबर पे पहुंचे थे, फिर बीजेपी ने सरकार बनाई थी। इतना सब कुछ पता होने के बाद आप कर क्या रहे थे? इतना बड़ा नाटक तो आपने कर दिया, आपकी वजह से वक्त से कार्ड नहीं छप पाए। अब आप कह रहे हैं कि कोई आपकी दुल्हन उठा के ले गया।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हो। जिसके घर में चोरी हो ना उसी को आप अपराधी कहो कि तेरा ही कसूर है, तेरे घर में चोरी कैसे हो गई, तूने ताला मजबूत क्यों नहीं लगाया था, तूने गेट मजबूत क्यों नहीं करा था, तूने क्यों घर में लाठी लेकर नहीं रखाया था।
हम्म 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 हम्म
जिसके घर में चोरी हो, आज का टाइम ऐसा आ ही गया है कि वो ही पापी और उसी को सजा हो और उसी को फांसी होनी चाहिए, छोटी मोटी कोई सजा भी नहीं होनी चाहिए।
हम्म हम्म
क्या गलती हमारी ऐसे बताइए आप।
हम्म
जिस तरह से दुरुपयोग किया जा रहा है टोटल मशीनरी का, हरियाणा के अंदर आपने देखा चौटाला जी कब से जेल में बंद थे, कोई पैरोल नहीं थी 5-6 साल 10 साल के अंदर उनको, लेकिन जैसे सब हाथ मिला लिए 2 घंटे में पैरोल हो गए और शपथ ग्रहण में सीधा हेलीकॉप्टर उतरता है।
हम्म
तो ये मशीनरी को किस तरह दुरुपयोग हो रहा है, राज्यपालों को किस तरह से दुरुपयोग किया जा रहा है, वो उसका जीते जागता उदाहरण है सबके सामने।
हम्म हम्म
ये देश की जनता को इस पर सोचना पड़ेगा।
हम्म देवेंद्र प्रमुख जी, ये बताइए कि अब रात के अंधेरों में सरकार बनाएंगे आप?
उजाले में क्या शर्म आती थी आपको सरकार बनाने में?
हम सबसे पहले कुलदीप जी क्लियर कर देना चाहते हैं, आपको बता देना चाहते हैं कि सरकार जो बनी है वो लोकतांत्रिक तरीके से बनी है।
डर लगता था आपको सरकार बनाने में?
और एक चीज़ और क्लियर कर देते हैं कि सरकार बनाने के लिए एडी से चोटी तक जितनी ताकत जिसमें थी वो सब उन लोगों ने लगाई, और उस ताकत को जब वो फेल हो गई, आज कोई दुल्हन बता रहा है, कोई उसको शादी बता रहा है, अगर दुल्हन संभालने की क्षमता नहीं है तो दुल्हन बनाने का निमंत्रण दिया क्यों आप लोगों ने? हमने तो बड़े तरीके से, बड़े आराम से, बड़े प्यार से और जनता की सहमति लेकर, जो लोकतंत्र की बात करते हैं आप, 60 साल में इस देश के लोकतंत्र को कहां से कहां कहां कब कब घसीटा गया, इसकी जिम्मेदारी किसकी बनती है? आज हमसे लोकतंत्र का सवाल करने वाले एक बार अपने गिरबान में झांक लें एक बार कि लोकतंत्र की मर्यादा को कब तक मानते थे। कर्नाटका में क्या हुआ था, ताजी घटना नहीं है क्या? कैसे KMLA थे जिनकी सरकार बनी, क्यों नहीं झांकते अपने गिरबान में? अरे जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है तो लोकतंत्र खतरे में।
परविंदर सेठी जी, आप राजनीतिक विश्लेषक हैं, ये बताइए कि बहुत कुछ क्या शिवसेना को समझना नहीं था? भारतीय जनता पार्टी के जो केंद्रीय मंत्री हैं वो अभी इतनी बातों का जिक्र कर रहे हैं, आपको लगता नहीं कि 1999 जब आखिरी बीजेपी और शिवसेना का जो गठबंधन था वो चला, उसके बाद करीब 12-14 साल Congress की सरकार रही, शिवसेना का नामो निशान नहीं था। 2014 में मोदी सरकार की लहर चली या मोदी साहब की लहर चली, उसके बाद बीजेपी ना सिर्फ Maharashtra में बल्कि सभी कई राज्यों में क्लीन स्वीप करती चली गई थी। आपको पता था शिवसेना उसी से खड़ी होकर सामने आई। उसके बाद 2019 में भी आपसे दोगुनी सीटें भारतीय जनता पार्टी लेती है। आपको पता होना चाहिए था कि सपोर्ट आपका बीजेपी कर रही है, इस वजह से आपका किरदार थोड़ा बढ़ रहा है, लेकिन उन्हें लगा कि नहीं, अब बड़े भाई की भूमिका निभाने का वक्त आ गया है। क्या वाकई एक ही चांस बचा था शिवसेना के पास कि इस बार मुख्यमंत्री हो तो हो, आइंदा इसके बाद कोई गुजारिश या गुंजाइश बिल्कुल नहीं बचेगी?
देखिए, जो मैं पहले भी कह चुका हूं कि जब दो पार्टियों के बीच में गठबंधन होता है वो एक विचारधारा का गठबंधन होता है। उसके अंदर राजनीतिक महत्वाकांक्षा इतनी नहीं होती जितनी विचारधारा एक दूसरे के लिए विचारधारा सेम होती है और आपका एक दूसरे के लिए सम्मान होता है। जब आपका सम्मान होता है और आपकी राजनीतिक महत्वाकांक्षा नहीं होती तो बिना मांगे आपको बहुत कुछ मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे विचारधारा की कोई बात नहीं थी। दोनों ही पार्टियों को ये था, पता था कि भी हम एक दूसरे के साथ मिलके लड़ेंगे तो हमारे को तभी बेनिफिट होगा। देखिए, जब चुनाव डिक्लेयर हुआ उसके बाद बीजेपी लगातार फडणवीस को डिक्लेयर करते रही कि ये हमारे सीएम पद के कैंडिडेट हैं, और जो शिवसेना है वो अपना अलग मैनिफेस्टो जारी करती है, वो भी एक बड़ी विचित्र बात देखने को आई। उसके बाद वो ये कहती है कि शिवसेना का सीएम होगा। ना ही भारतीय जनता पार्टी ने ना ही शिवसेना ने दोनों बातों को कॉन्ट्राडिक्ट करा और उनको कहा कि ये आप क्यों कह रहे हैं, इस बात को क्लियर नहीं करा। उन्होंने कहा कि जब हमारा मैंडेट आएगा तब हम इसके ऊपर बात कर लेंगे।
देवेंद्र जी, मैं आपसे ये जानना चाहूंगा, अभी आपके ही केंद्रीय मंत्री या हमारे भी केंद्रीय मंत्री ये साहब ये कह रहे हैं कि शरद पवार साहब खुद कह चुके थे कि उन्हें तो विपक्ष में बैठने का मैंडेट मिला है, फिर शिवसेना उनके पास क्यों गई? तो अब शिवसेना उनके पास गई और अब एनसीपी से आप समर्थन लेके अपनी सरकार बना रहे हैं, ये कॉन्ट्राडिक्शन नहीं है बिल्कुल?
देखिए कुलदीप जी, मैं इसमें क्लियर करना चाहूँगा कि इसका जवाब तो शिवसेना दे तो बेटर रहेगा मुझे लगता है, क्योंकि शिवसेना गई थी।
नहीं तो आपको भी तो बताना पड़ेगा, एनसीपी से समर्थन लेकर आप सरकार बना रहे हैं, क्या एनसीपी को मैंडेट मिला है सरकार बनाने का?
और नहीं, मैं वो
डिप्टी सीएम उनके, हाँ, AjitPawar जी डिप्टी सीएम बन जा रहे हैं, उनको क्या मैंडेट मिला है डिप्टी सीएम बनने का?
मैं क्लियर कर सकता हूँ। वो मैंडेट किसी को नहीं मिला, वो हमको मिला और उन्हीं के अनुसार उसी मैंडेट की ताकत पर हमने पैरवी की है सरकार बनाने की।
अच्छा।
हम फिर कह देते हैं कि हमने सबको मौका दिया, सबने पूरी बैटिंग की, पूरे फील्ड में फील्डिंग जमाई, लेकिन कामयाब नहीं होने के बाद जब Maharashtra की जनता ने दोबारा सारे सर्वे में यह कहा कि वहां सरकार बननी चाहिए, तब हमने मौका दिया।
शिवसेना को तो आपने 24 घंटे का मौका दिया, एनसीपी को आपने 24 घंटे का भी मौका नहीं दिया, 8 बजे तक मियाद थी, उससे पहले आपने राष्ट्रपति शासन लगा दिया, और अब देखिए खुद की सरकार बनानी थी तो रातों रात राष्ट्रपति शासन आपने हटवा दिया।
आप एनसीपी की, कुलदीप जी, एनसीपी की और उसकी शिवसेना की बात छोड़िए, हमने पूरा 1 से 1.5 महीने पूरा दिया, सबने सब कोशिशें की है, यहां कोई बरगलाने की जरूरत नहीं है।
नहीं, लेकिन आखिरी लम्हों की बात करें, 48 घंटे आपको मिले, 24 घंटे शिवसेना को मिले, एनसीपी को जो घंटे मिले 8 बजे तक की रात की मियाद थी।
अभी राष्ट्रपति शासन लगे वहां, अभी वहां हफ्ता भर नहीं हुआ है और सरकार में चुनाव हुआ, रिजल्ट हुए, कितने दिन हो गए आप पता करिए ना, पता लग जाएगा कितना समय मिला।
कादरी साहब, 8 बजे तक की मियाद थी, और अब देखिए कि राष्ट्रपति शासन हटाना था तो रात में ही सबके अलार्म बज गए, सब खड़े हो गए, रातों रात राष्ट्रपति शासन हट गया।
अब मैं क्लियर कर देना चाहता हूं कि राष्ट्रपति शासन नहीं, बहुत अच्छे तरीके से शपथ समारोह हुआ और सुबह के उस समय में हुआ जो सबसे अच्छा समय होता है, ठीक है ना, तरीके से हुआ, लोकतांत्रिक तरीके से हुआ
कादरी साहब, तरीके से हुआ है, लोग सुबह उठते हैं, सुबह सवेरे पूजा करते हैं, इबादत करते हैं, उसी दौरान शपथ ग्रहण समारोह हो गया, इसमें बुरा क्या है कादरी साहब?
और अच्छी न्यूज मिले, इससे बढ़िया क्या है। इबादत का समय हो, भक्ति का समय हो और उस समय शुभ काम हो तो इससे बढ़िया क्या है। और मैं पहले भी कह चुका हूं, ओम सम शनिश्चराय नमः।
जी कादरी साहब।
आज शनिदेव महाराज का दिन है, शनि कृपा भारतीय जनता पार्टी पर रही है।
कादरी साहब, आप कुछ बोलेंगे? कुछ बचा है आपको बोलने के लिए?
अब ये इनको खामोश तो कीजिए, फिर बोलता हूँ मैं।
नहीं बचा है?
दरअसल अभी एक मंत्री जी हमारे बड़ा नैतिकता की बात कर रहे थे, कहाँ गई थी वो नैतिकता जब पीडीपी के साथ मिलकर पार्टी बनाई थी सरकार Congress के यहाँ? वहाँ पे कब राष्ट्रवाद और राष्ट्रभक्ति कहाँ चली गई थी भाजपा की उस वक्त? आज ये राष्ट्रभक्ति की बात कर रहे हैं, राष्ट्रवाद की बात कर रहे हैं, खुद जो कुछ करे वो तो सब सही है, दूसरा कुछ कर दे वो बहुत गलत है।
नहीं, तब किसी गठबंधन को उन्होंने धोखा थोड़ी दिया, किसी ने कोई विरोध भी नहीं किया।
किसको? क्या पीडीपी ने जनता के साथ धोखा नहीं किया था?
नहीं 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 नहीं, उनके खुद के गठबंधन ने, शिवसेना ने भी कोई खास विरोध नहीं किया, उनके जितने भी अलायंस है किसी ने विरोध नहीं किया।
क्या पीडीपी को भाजपा के साथ सब मिलकर अलायंस करेंगे, इसके लिए सरकार बनाएंगे, जनता ने इसलिए वोट दिया था?
और किस तरह से राष्ट्रपति शासन लगाया गया और कब राष्ट्रपति शासन हटा दिया गया, आप ये सब खेल हो रहा है, आप तो खुद ही समझ रहे हैं और खुद बोल भी रहे हैं चीज को।
लेकिन मैं आपकी भूमिका देखना चाह रहा हूं, आपकी भूमिका कहां थी सरकार बनाने में?
हमारी
आपको इतना वक्त क्यों लग गया? अब तो ना आप इधर के रहे ना आप उधर के रहे, आप अंदर घुसे और शरद पवार जी ने आपको इतना अंदर घुसा दिया।
भूमिका ये, आप ये देखिए कि एक तरफ तो बाल ठाकरे जी की इस कदर तारीफें कर रहे हैं, इस कदर बड़ाइयां कर रहे हैं, और बाल ठाकरे जी के पौत्र को 2 मिनट का मौका भी, 2 साल भी नहीं दे सकते ये, मतलब सब कुछ आप ही करेंगे ये।
कादरी साहब, शरद पवार जी ने आपको इतना अंदर घुसा दिया कि वहां से जो खाली हाथ आप लौटे ना, अब क्या क्या मुंह दिखाएंगे आप? अब Congress दिल्ली में क्या मुंह दिखाएगी? कट्टर हिंदुत्व की राह पर वो चलने को तैयार हो गई, शिवसेना के साथ हाथ मिलाने को वो तैयार हो गई।
हमारे मुंह दिखाने को हमें जनता ने जो मैंडेट दिया था वो उसके लिए हम तैयार थे। ये इन्हीं के सहयोगी था जो इनको छोड़ के भागा, उसकी एक बात इन्होंने नहीं मानी।
केरल की यूनिट आपको मना करती रही, लेकिन आपको लगा कि नहीं, हमारे 42-43 जो विधायक मुश्किल से चुनकर आए वो भी कहीं तितर बितर हो गए, तो Maharashtra की यूनिट तो गई यहां से।
अब बाल ठाकरे जी का कितना सम्मान है भाजपा को, ये सब उन्होंने जाहिर कर दिया, कितना सम्मान है उनके पौत्र के और उनके बेटे के साथ क्या सलूक किया इन्होंने। 2 साल का वक्त भी नहीं दे सकते ये अपने सहयोगियों को। आप खुद देख लीजिए ना इनकी बातों में कितना विरोधाभास है।
अरे मैं सवाल आपसे पूछ रहा हूं, <laughs> आप उनके जवाब दे रहे।
मैं सवाल जो हालात है उसी पर तो बात करूंगा मैं।
मैं आपसे पूछ रहा हूं, अब आपके हालात क्या है ये बताइए। क्या आपने एक महीना लगाया, सोनिया गांधी जी से 6 6 7 7 8 8 दौर की मुलाकातें हुई शरद पवार की, वो सरकार बनाने में आपको हिंदुत्व की गली में इतना अंदर लेकर चले गए और उसके बाद खाली हाथ आप लौट आए।
किसके हमारे हालात बिल्कुल सही है, हमको जनता ने जो मैंडेट दिया था,
अब आप कैसे केरल यूनिट
बिल्कुल हिंदुत्व की गली में हम नहीं गए। हम जो भी सेकुलर हमारा एजेंडा है, जो हमारी आइडियोलॉजी है, हम उसी पर थे।
को आप क्या चेहरा दिखाएंगे? अब आपको लगता है केजरीवाल आपको छोड़ेंगे? नहीं, आपको लगता है दिल्ली में चुनाव होने वाले केजरीवाल आपको छोड़ेंगे? आपको लगता है जितनी मशक्कत आपकी दिल्ली की यूनिट कर रही थी कि अब किसी ना किसी तरीके से अपने कोर वोटर को वापस ले आया जाए, अब पड़ गई ना बाधा।
कुछ नहीं पड़े, वोट परसेंट हमारा बढ़ा है और बढ़ेगा, और उत्तर प्रदेश के अंदर भी बढ़ा, हर जगह हमारा वोट परसेंट बढ़ा है।
ये कब बढ़ा मुझे ये बताइए, ये कब बढ़ा, कब बढ़ा? नहीं नहीं, दिल्ली तक मैं सीमित नहीं रहूंगा, लेकिन कब बढ़ा?
उत्तर प्रदेश में अभी क्या देखा आपने, सेकंड नंबर में कई सीटों पे गए
नहीं, एमसीडी के चुनावों में आप तीसरे नंबर पर थे।
एमसीडी के चुनाव। उत्तर प्रदेश में भी इलेक्शन हुए हैं, बाई इलेक्शन क्या हुआ है, कितनी, अरे
<laughs> दिल्ली में चुनाव आ रहे हैं जनाब, अभी उत्तर प्रदेश में चुनाव नहीं आ रहे।
दिल्ली के चुनाव आने दीजिए ना, एमसीडी इलेक्शन में ही हमारा वोट परसेंट बढ़ा था और आने दिए चुनाव।
चलिए ठीक है, मेरे साथ और भी जुड़े हो संदीप चौधरी, राजनीतिक विश्लेषक है। संदीप चौधरी जी, आपसे भी कमेंट लेना चाहूंगा। ये बताइए कि दरअसल अभी उन्होंने कहा कि फाइनेंशियल कैपिटल है MUMBAI की, उसको चोर दरवाजे से ये चोरी कहने की शायद उनकी कोशिश होगी कि सभी ये जो इनका गठबंधन है, चोर गठबंधन, ये उस पर कब्जा करना चाहता था, लेकिन सुबह सवेरे ही भारतीय जनता पार्टी की पुलिस पहले ही पहुंच गई और पहले ही डीजीपी साहब वहां पहुंच गए। मतलब आपको पता ही है कि मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली उन्होंने।
देखिए कुलदीप जी, ये चीज कुलदीप जी ये सबको पता है कि Maharashtra के अंदर बहुमत किसी को भी नहीं मिला, लेकिन सबसे बड़ी जो पार्टी वहां बन के आई ये बीजेपी थी, इस बात में भी किसी को दो राय नहीं है।
चोर पकड़े गए क्या?
सेकंड नंबर पे शिवसेना थी, फिर थर्ड और फोर्थ नंबर पे Congress थी, थर्ड नंबर पे एनसीपी थी।
तो इसमें क्या है, सबके बीच में एक होड़ लगी हुई थी कि कौन सरकार बना सकता है। अगर आप संवैधानिक तरीके की बात करें तो जो जम्मू कश्मीर के अंदर सरकार बनी थी वो भी संवैधानिक थी, जो बिहार के अंदर सरकार बनी वो भी संवैधानिक थी, और जो यहाँ पे सरकार बनेगी वो भी संवैधानिक है, नहीं तो आप उसको चैलेंज कर सकते हो। और अगर Congress को या दूसरी पार्टियों को ये लगता है कि नहीं ये नहीं बना सकते, हमारे पास बहुमत है, तो अभी जो बेटी है वो बाप के घर में ही है, दूर नहीं गई बात, वो समर्थन वो सिद्ध नहीं कर पाएंगे अगर इनके पास समर्थन होगा तो। अभी देखने वाली चीज ये वो देखिए, ये पूरा गेम, ये बिल्कुल बिल्कुल जो पूरा गेम,
ये खेल किसने खेला है ये तो बताइए, खेल किसने खेला है? शरद पवार जितने आसानी से कहेंगे अरे मुझे तो कुछ पता चला नहीं, मुझे तो पता चला नहीं। AjitPawar और उनकी बेटी शरद पवार जी की ये कहेंगे कि परिवार में सुबह उठ के मैसेज करेंगे कि परिवार में टूट फूट हो गई है, ये गले से उतर जाएगी बात?
देखिए कुलदीप जी बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है और ये बहुत अच्छा सवाल है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इस चीज में जहां लोग फंसे हुए हैं अभी तक, इस चीज का ये है कि ये पूरा गेम शरद पवार जी ने खेला है और जिस तरीके से उन्होंने रास्ता दिखाया है ये उसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी सरकार भी बनाएगी, समर्थन भी मिलेगा।
ये गले से कैसे उतरेगी बात बताइए।
और वो चाहते थे कि उनका जो भतीजा है वो उप मुख्यमंत्री बने। अगर शिवसेना की सरकार बनती तो भी वो उप मुख्यमंत्री बनने वाला था, बीजेपी के साथ भी वही बनने वाला है। और उन्होंने ये भी देखा कि इस तरीके से हम Congress को भी कमजोर कर सकते हैं जो हमारी कंपिटिटर है, और इस तरीके से हम शिवसेना को भी निपटा सकते हैं। कहीं ना कहीं अब जो वर्चस्व रहेगा वो भारतीय जनता पार्टी का रहेगा और एनसीपी का रहेगा Maharashtra के अंदर। और उन्होंने एक तीर से दो निशाने लगाए हैं। जिस तरीके से अब Congress अगर वो भी चले जाते अपने भतीजे के साथ में, तो अभी तक जो Congress पार्टी है, शिवसेना, वो कहती कि जांच एजेंसियों की जो जांच चल रही थी उसके शिकंजे में फंस गए हैं, शरद पवार डर गए हैं या उनको पकड़ लिया है।
ठीक है, वो उनकी भूमिका का तो बहुत बड़ा एनालिसिस होना भी बाकी है, लेकिन मैं ये चाहूंगा AjitPawar सुबह सवेरे पहुंच जाते हैं, वो किस हैसियत से पहुंच गए?
लेकिन
वो तो ना पार्टी के कोई नेता है, पार्टी के वो अध्यक्ष नहीं है,
देखिए मैंने अभी
नहीं, वो विधायक दल के नेता हैं, वो विधायक दल
वो अब विधायक दल के नेता तो उन्होंने अभी घोषित किया है अपने आप को। शरद पवार साहब थोड़ी कह रहे हैं कि
अभी कहा रहे हैं।
नहीं,
हाँ, नहीं, वो तो नहीं कह रहे।
वो विधायक दल के नेता है
विधायक दल के नेता हैं वो, और शरद पवार ने भी उनको एक तरीके से अपना उत्तराधिकारी भी पार्टी में बना रखा है, उनको हैसियत दे रखी है वो वाली।
जी। हाँ,
उसी तरीके से वो वहां पे गए हैं। और कभी भी बीजेपी इतना रिस्क नहीं लेगी कि हम कमजोर स्थिति में इतना टाइम लेने के बाद भी अपना हासिल ना कर पाए, बहुमत हासिल ना कर पाए। वो पूरी श्योरिटी के साथ गए हैं, पूरी सोच समझ के साथ गए हैं। उस पूरे गेम को कराने वाले मैं मानता हूं शरद पवार जी है।
तो इस बात में कितनी सच्चाई है कि अब एनसीपी दो फाड़ हो गई है, 30 से 35 विधायकों का समर्थन जो है वो AjitPawar के साथ है, शरद पवार कह रहे हैं कि वो बहुमत साबित नहीं कर पाएंगे।
देखिए कुलदीप जी, हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और हैं, वो बिल्कुल नहीं टूटी है। और शरद पवार के बिना एनसीपी का कोई वर्चस्व नहीं है, AjitPawar का कोई वर्चस्व नहीं है। आप देखेंगे एनसीपी ने कहीं ना कहीं बीजेपी से शिवसेना को रिप्लेस कर दिया है, और जो बीजेपी में शिवसेना का स्थान था वो एनसीपी ने ले लिया है Maharashtra के अंदर भी, और आने वाले टाइम में आप देखेंगे केंद्र के अंदर भी एनसीपी का आपको कोई कैबिनेट मंत्री मिलेगा।
राहुल लाल जी, वो तुमसे पहले जो गद्दी नशी थे उनको भी अपना खुदा होने का इतना ही यकीन था, शायद ऐसा कुछ कहावत उन्होंने संजय राउत साहब ने लिख के भेजी थी।
देखिए, अगर देखिए।
मामले को हम लोग देखें तो जब वहाँ पे, चूंकि देखिए जो हम लोग को 2014 में भी हम लोगों ने देखा कि बीजेपी और शिवसेना दोनों ने अलग अलग चुनाव लड़ा था वहाँ पे। 2014 के इलेक्शंस दोनों ने नहीं लड़े थे, आपस में मिलकर नहीं लड़ा था, और उसमें दोनों पार्टियों का प्रदर्शन बेहतर रहा। इस बार दोनों पीछे भी घटे, लेकिन हाँ भाई नहीं दे भी दी थी।
और उसमें भी एनसीपी ने समर्थन देने की बात कह दी थी बीजेपी को।
मैं देखिए, अगर उस समय 2014 को हम लोग याद करते हैं तो शिवसेना उसमें समर्थन देने में नानुकुर कर रही थी। 2014 में जब सरकार बनी तो एनसीपी ने सरकार को बाहर से समर्थन दे दिया था, शिवसेना एनसीपी ने दे दिया। शिवसेना ने बात जो है कि वो सोचते समझते हुए कि कहीं ऐसा ना हो कि एनसीपी हमारा जगह ले ले, तो ऐसे में शिवसेना फिर बाद में जो है कि वो समझौते हुए और वो सरकार में शामिल हुई। अब हम लोग आ जाते हैं 2019 के चुनाव में। देखिए 2019 के जब चुनाव में, चूंकि देखिए शिवसेना और बीजेपी के बीच में संबंध अच्छे नहीं थे, ऐसे में एनसीपी ने उस समय भी प्रयास किया था कि वो गठबंधन उनका शिवसेना के बीजेपी के साथ हो जाए, और लगभग लगभग भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व की तरफ से सहमति भी बन गई थी। लेकिन अंततः फिर जब शिवसेना और बीजेपी के बीच में जब समझौते की बातचीत हुई और जब ये मामला दिल्ली पहुंचा तो दिल्ली में फिर अंततः यह निर्णय लिया गया कि भाई शिवसेना एक पुराना घटक दल है, तो एक तरह से उन्हीं के साथ समझौता किया जाए। तो उस समय जो मौका,
जो संजय राउत बार बार ये कह रहे थे कि दिल्ली का तख्त जो है Maharashtra को नहीं झुका सकता, वो क्या अपने दिमाग से ये बात भूल गए थे कि बीजेपी के भी जो 105 विधायक चुनकर आए वो जापान से तो चुनकर नहीं आए, वो भी मराठा हैं या Maharashtra से हैं?
देखिए इस सवाल का जवाब पहले तो मैं पूरा कर दूं कि देखिए एक तरह से उस समय जो मौका चूका, यानी कि इलेक्शन के पहले जो एनसीपी मौका चूकी थी उस जगह को उसने एनसीपी ने प्राप्त कर लिया है। मैं पूरी तरह से मानता हूं कि वो जो पार्टी विभाजन की बात शरद पवार कह रहे हैं वो बिल्कुल गलत कह रहे हैं। वो डे वन से ही Congress के साथ भी संपर्क में थे और भारतीय जनता पार्टी के साथ भी संपर्क में थे, और इस पूरे मामले की पृष्ठभूमि रात में नहीं लिखी गई है। इसकी पृष्ठभूमि जब शरद पवार एक तरह से मिले थे जिसमें प्रधानमंत्री से, उसी समय से इसकी पृष्ठभूमि रख दी गई थी। अब बात उठता है कि आपका प्रश्न क्या था, फिर से एक बार दोहरा दें, काफी अच्छा प्रश्न आपने पूछा।
मैं तो ये कहना चाह रहा हूं कि बार बार जो इस बात का जिक्र कर रहे थे संजय राउत साहब कि शरद पवार जी को समझने में 100 जन्म भी कम लगेंगे, तो ये शायद दूसरी पार्टी को बताना चाह रहे थे, लेकिन अब उन्हें लगता है कि खुद समझने में 100 जन्म लगेंगे शायद।
नहीं, ये देखिए उनको समझने में काफी समय लगेगा, लेकिन देखिए एक चीज मैं कहूंगा, अगर Maharashtra की राजनीति को हम लोग देखते हैं अगर, तो अब जो पूरा घटनाक्रम होगा वहां पे, देखिए एक क्षेत्र चारों पार्टियों के पॉकेट्स बने हुए हैं, उसमें Congress के पास बहुत ज्यादा कुछ खोने के लिए नहीं है, वो एक तरह से सबसे निचले स्तर पे थी, वहां से अब नीचे Congress नहीं जाएगी एक तरह से जिस जगह पे थी। शिवसेना के पास एक बहुत बड़ा, शिवसेना को ये लग रहा था कि एक बहुत बड़ा शानदार मौका है कि हम अपने सीधे सीधे मुख्यमंत्री के पद को हम ला सकते हैं, लेकिन जो आप कह रहे हैं कि शिवसेना खुद ही एनसीपी को नहीं समझ पाई और आज शिवसेना को ये चीज देखना पड़ रहा है। लेकिन अभी भी अब जब दिख रहा है, जो यहां से आगे की तस्वीर नजर आ रही है, वो तस्वीर ये नजर आ रही है कि एक तरह से भारतीय जनता पार्टी का ये पूरा प्रयास होगा कि तरह तरह के जो स्कीम्स हैं उन सब के मामलों को वो सामने रखे।
अच्छा, यहाँ मैं ये समझना चाह रहा हूँ, परविंदर सेठी जी, आप थोड़ा सा रोशनी डालिए इस बात पर कि शिवसेना खुलकर आक्रामक नहीं हो पा रही एनसीपी पर और खासतौर पर शरद पवार पर, जबकि अंदर खाने सबको पता होगा ये खेल कैसे खेला गया होगा, कैसे कैसे मोहरे बिठाए गए होंगे, कौन कौन से वक्त पर कौन कौन सी चाल चलने का जो सोच लिया गया होगा, उस पर खुलकर नहीं बोल रही एनसीपी को लेकर, शरद पवार को लेकर शिवसेना नहीं बोल रही। शिवसेना की क्या बोलती, पूरी तरह से बंद है।
देखिए,
क्योंकि वो बोले भी तो किस मुंह से बोले, क्योंकि सारा दारोमदार तो शरद पवार पर डाल दिया था।
सबसे बड़ा झटका जो है इस सारी प्रतिक्रिया के अंदर जो सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है वो शिवसेना का और Congress पार्टी का, क्योंकि इन्होंने इनको कुछ मिला भी नहीं और मिली तो बुराई और बहुत बड़ा दाग। Congress पार्टी के ऊपर भी दाग लगा बहुत बड़ा, और शिवसेना का भी जो अस्तित्व है वो घटा है Maharashtra में भी और वहां की जनता के बीच में भी, क्योंकि उनको इतना बड़ा शौक लगा है कि शरद पवार इतनी बड़ी गेम खेल गए कि उन्होंने दोनों हाथ में लड्डू रखे, क्योंकि शरद पवार चाहते हैं कि किस एट एनी कॉस्ट उनकी राजनीतिक महत्वाकांक्षा है कि जो सरकार बने उसके पीछे की जो सारी रणनीति है उसको वो चलाएं। जिस प्रकार UddhavThackeray चाहते थे कि मैं पीछे से बैठ के सारी सरकार चलाऊंगा, मैं सीएम नहीं बनूंगा, उस भूमिका में अब शरद पवार आ गए हैं, क्योंकि शरद पवार के बिना उनकी पार्टी में पत्ता भी नहीं हिल सकता और AjitPawar का कोई इतना अस्तित्व नहीं है जिसके ऊपर बीजेपी ट्रस्ट करके इतनी बड़ी घोषणा कर दे। ये सारी बातें जैसे राहुल लाल जी ने कहा जब प्रधानमंत्री से मिले, और वो मिले ही इसलिए थे कि भी Congress तो डिसीजन ले नहीं पाई सरकार बनाने का, तो मेरे पास पावर है मैं बनाता हूं, तो मोदी जी से हरी झंडी लेने के बाद जो ऐसा मेरा सोचना है कि हरी झंडी लेने के बाद ये सारी प्रतिक्रिया शुरू हुई और उन्होंने जो थे अपने पत्ते अभी खोले नहीं है, और जो शिवसेना का जो अस्तित्व है,
अब मान लिया जाए सब केस रफा दफा, कोई ईडी कोई सीबीआई कुछ नहीं होगा, बल्कि गिफ्ट मिलेंगे, मंत्रालय होंगे बड़े बड़े एनसीपी के पास, 2 से 3 मंत्रालय।
लेकिन ये जनादेश का बहुत बड़ा अपमान है। और देखिए जो दो व्यक्ति आपस में आमने सामने लड़े हैं वही आपस में मिलकर सरकार बनाने का प्रयास कर रहे थे, और आने वाले समय में कभी ऐसी परिस्थिति ना आ जाए कि बीजेपी और Congress भी
देखिए जनादेश ऐसा ही होगा तो जनादेश का अपमान होगा ही। अगर फ्रैक्चर्ड मैंडेट दिया जाएगा तो कौन सी हड्डी कहां फिट हो जाए, कौन सी हड्डी फिर कहां फिट हो जाए।
नहीं, देखिए इसमें कुलदीप जी एक चीज, देखिए कुलदीप जी एक चीज समझना पड़ेगा कि यहाँ पे ये आप शासन तो ले ले रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी और Congress इन दोनों के ऊपर ये इस पूरे घटनाक्रम में दोनों के ऊपर ये आरोप लगेंगे कि उन लोगों ने जनादेश को सही ढंग से नहीं किया।
बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी थी और उनका फर्ज ये बनता था कि वो शिवसेना के साथ वार्तालाप करते, उसको मनाने का प्रयास करते। लेकिन हम लोग जानते हैं कि इस पूरे दौर में मैं कहीं पे भी इन लोगों के बीच में पूरी तरह से कम्युनिकेशन गैप की स्थिति रही। तो देखिए जब आप शासन में अपने सहयोगियों के साथ सीधे सीधे भारतीय जनता पार्टी की अब दूरी बनती जा रही है, झारखंड में भी उन्होंने अपने सारे जो पुराने पुराने उनके जो सहयोगी थे, आंसू जैसे सहयोगियों को उन्होंने पीछे छोड़ दिया है, एक भी सीट नहीं दिया और 81 सीटों पे वो पूरे अकेले लड़ रहे हैं। तो एक तरह से जो भारतीय जनता पार्टी का ये अहंकारी रवैया भी है अपने सहयोगी दलों के साथ, एक तरह से इस भूमिका को भी भारतीय जनता पार्टी को सामने में रखना चाहिए, क्योंकि 30 वर्ष पुराना आपका सहयोगी है, मनाने का प्रयास करते तो मुझे लगता है कि जिस तरह का
और 65 प्लस का दावा भी कर रहे हैं।
नहीं, अगर उनको सीएम की पोजीशन दे भी देते हैं
प्रयास होना चाहिए था। नहीं, सीएम की पोजीशन की बात नहीं है। देखिए मैं अगर देखता हूं तो उनके साथ कोई वार्तालाप हुई ही नहीं, कोई वार्तालाप करने का प्रयास नहीं किया गया, और ये भी शिवसेना के मन में एक खटास थी जिस पूरे सिचुएशन का लाभ एनसीपी ने उठाया है।
2.5-2.5 साल की, नहीं
नहीं, उससे बड़ी बात तो मैं ये समझता हूं कि दरअसल शिवसेना की अब नियति ही यही है, वो करे तो करे क्या, वो कहां बड़ा भाई थी। और उसके बाद आपने देखा धीरे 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 करते हुए 2014 में अगर भारतीय जनता पार्टी या मोदी साहब की लहर नहीं होती तो फिर क्या शिवसेना को वोट मिल पाता। और अब नियति यह है शिवसेना की जो नजर आता है कि चाहे वो बीजेपी के साथ रहे तब भी बीजेपी ने शिवसेना को कमजोर करना है, वो एनसीपी और Congress के गठबंधन के साथ आती तब भी एनसीपी Congress ने उसको
नहीं देखिए, नहीं 2014 देखिए लोकसभा, कुलदीप जी खाली एक लाइन में जोड़ दूं, कुलदीप जी केवल
तब और भी बुरा, और भी
कमजोर करना ही करना है।
मैं केवल एक चीज, कुलदीप जी केवल एक चीज कहूंगा कि 2014 में लोकसभा चुनाव जरूर उन्होंने जो है कि भारतीय जनता पार्टी के साथ लड़ा, लेकिन विधानसभा चुनाव शिवसेना ने जो भी सीटें लाई वो अपने दम पे लाई, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर नहीं लड़े थे।
बुरा हाल।
ये चारों के चारों दल उसमें सबके सब बिना गठबंधन के ही खुले आम मैदान में लड़े थे।
लेकिन जो शिवसेना का,
तो इसलिए उसमें 2014 में सीटें थी, उसकी ज्यादा सीटें थी और वो अपने दम पे ही लाई थी। देखिए मैं अभी भी इस तर्क से सहमत नहीं होऊंगा, क्योंकि जो Maharashtra की राजनीति है, जो Maharashtra का भूगोल है, उस भूगोल में आप शिवसेना को नहीं मिटा सकते आप। ये हम लोगों को ध्यान रखना चाहिए इस चीज से।
देखिए ये बात तो आप समझेंगे कि जो शिवसेना का इतना बड़ा ऑरा था बाला साहब ठाकरे का, उसका उस अस्तित्व को चोट पहुंची है।
नहीं, आप ये मान लीजिए ना कि चलिए MUMBAI तो उनका गढ़ है, MUMBAI उनका गढ़ है, और आप ये कह रहे हैं कि पिछली बार जब वो लड़े थे 63 सीटें शायद उनकी आई थी, ठीक है, मैक्सिमम आधा हिस्सा उनका MUMBAI से आ जाता है और उसके बाद कितना वो बचता है वो आप अंदाजा लगा सकते हैं।
हाँ, 63 सीटें आई थी।
मैं ये जानना चाह रहा हूं कि शिवसेना अब इसके बाद क्या, शिवसेना UddhavThackeray के नेतृत्व में फेल है क्या? UddhavThackeray को वो राजनीतिक उतना ज्ञान नहीं है जो बाला साहब ठाकरे को हुआ करता था। अब क्या है फ्यूचर शिवसेना का?
लेकिन देखिए अभी जो प्रयास होंगे यहाँ पे, मैं आपको बता रहा हूँ कि देखिए जो लोग इस दरमियान में, यानी कि चुनाव परिणाम आने के बाद से ही इनकम टैक्स और तमाम तरह के जांच एजेंसियों के जो छापे हैं, वो वहाँ पे जो उनके कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, जो शिवसेना से जुड़े हुए लोग थे, उनके ऊपर छापे प्रारंभ हो गए हैं। तो एक दृश्य जो हम लोग को आगे दिखेंगे जब ये सरकार आगे रहेगी, तो ये चीज दिखेगा कि प्रवर्तन निदेशालय, सीबीआई और इनकम टैक्स के एजेंसीज के द्वारा अलग अलग मामले हम लोग शिवसेना के विरुद्ध हम लोग उठे दिखेंगे।
नहीं, वो बात इसलिए मैं पूछ रहा हूं कि अमित शाह जब सोच लेते हैं, क्योंकि उन्होंने बड़ा स्पेसिफिकली ये कहा है कि हमारे नेताओं के बारे में जो कटाक्ष किए गए, गलत या बदजुबानी की गई, उसको हम कैसे पचा सकते हैं। ऐसा लगता है कि सरकार बनाने की नीयत से भले ही ना बनाई हो, लेकिन हमारे नेताओं को ऐसी बातें कही गई, हमने सरकार बनानी ही बनानी थी, ठान लिया था हमने, तो बनानी ही बनानी थी और शिवसेना का पत्ता भी साफ करना है। ये थोड़ा उनके रवैये से ये बात समझ आ रही है कुछ।
नहीं, वो वही बोल रहा हूँ कि वो रवैया दिख रहा है।
हम्म
देखिए एनसीपी ने अपने आप को जांच एजेंसियों से सुरक्षित किया और अब शिवसेना जांच एजेंसियों के दायरे में आएगी।
हम्म
ये हम लोग आगे न्यूज पक्का पक्का देखेंगे। मैं स्पष्ट कर रहा हूं, अभी भी Maharashtra की राजनीति में बहुत कुछ दृश्य दिखेंगे हम लोगों को।
हम्म हम्म
आज हम लोग ये चर्चा, अभी बहुत कुछ अलग अलग घटनाएं हम लोग को नजर आएंगी, क्योंकि देखिए मुख्य किरदार जो शरद पवार हैं, शरद पवार की जो भूमिका रहेगी, क्योंकि देखिए इस पूरे प्रकरण में चाहे सरकार Congress की बनती है या बीजेपी की बन रही है, चाबी उन्हीं के पास है, अभी भी आगे उन्हीं के पास है।
हम्म
तो जब शरद पवार राजनीति में सक्रिय होते हैं तो वहां पे अजीबोगरीब दृश्य हमेशा देखने के लिए मिलते हैं और आगे भी हम लोगों को कुछ कुछ अप्रत्याशित चीजें हम लोगों को नजर आती रहेंगी।
कादरी साहब इतने शरद पवार जी की अगर बात करूं तो अगर वाकई ये सब कुछ उनका ही खेल रचा होगा तो इसे क्या कहा जाए। मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूं कि 1999 में Congress ने शरद पवार जी को बाहर क्यों कर दिया था? सोनिया गांधी जी को अध्यक्षा बनाया गया था। शरद पवार होते तो शायद आपकी पार्टी के हालात ये नहीं होते। तो दूरदर्शी सोच जो है 1999 में भी नहीं थी और अब भी नजर नहीं आती। एक एक महीना आप इस बात को तय करने में लगा देते हैं कि सरकार में शामिल हो या ना हो, और फिर बड़े बेआबरू होकर लौटते हैं। क्या कहेंगे आप?
देखिए, शरद पवार जी के बारे में अभी तो कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि उन्होंने खुद ट्वीट कहा है कि मेरी ये सहमति नहीं है इस पर, मेरे बगैर ये हुआ है। जब तक कि पूरे पत्ते खुल के सामने नहीं आ जाएं, फ्लोर टेस्ट पे क्या होगा, ये सरकार कर्नाटक की तरह जैसे येदियुरप्पा को शपथ दिला दी गई थी, फेल होगी या रहेगी, ये सारी चीज़ें देखने के बाद ही कुछ कहा जा सकता है।
नहीं, पत्ते क्यों नहीं?
इस पर कुछ नहीं, तो अभी तो ये तो इनका गवर्नर इशारों पे काम कर रहा है, शपथ दिला दी है।
पत्ते तो उन्होंने खोल दिए थे कैमरा के सामने। उन्होंने कहा था कि ये तो बीजेपी से पूछिए कैसे बनेगी सरकार।
अभी देखो ना फ्लोर टेस्ट पे होगा क्या होता है, पता लग जाएगा। कर्नाटक में भी येदियुरप्पा ने शपथ ले ली थी और उसके बाद रो रहे थे कि मेरी सरकार चली गई।
देवेंद्र प्रमुख जी, फ्लोर टेस्ट पे आप फेल होने जा रहे हैं कादरी साहब के मुताबिक।
देखिए, मैं क्लियर करना चाहूँगा, फिर बताऊँगा कुलदीप जी कि सरकार की बात बार बार चल रही है कि वहाँ सरकार बनाने की जिम्मेदारी या किसने कैसे बनाई। सबसे बड़ी बात हम स्पष्ट कर चुके हैं कि सरकार हमने स्पष्ट बनाई है और फिर उसमें शिवसेना का भी कोई हमने टारगेट नहीं किया। शिवसेना ने जो कहा, जिस तरीके से कहा, क्या उनके बयान आए, उस पर आज तक भी राष्ट्रीय लीडर ने हमारे ने नाराजगी जरूर जताई, लेकिन कोई ऐसा बयान नहीं दिया। ये बड़ी बात है।
अच्छा।
और रही दूसरी बात कि हमारे साथ शरद पवार जी आए या AjitPawar जी आए हैं, हम फिर कह रहे हैं आपको कि Maharashtra में जो सरकार, जो जनादेश हमें मिला है, जो मैंडेट हमें मिला है, पिछला जो परसेंटेज अभी हमारी कॉन्फ्रेंस हो रही थी, माननीय मंत्री जी बता रहे थे, जो हमको वहां बहुमत मिला पिछले से कहीं अच्छा ज्यादा मिला है। और सिर्फ एक चीज और क्लियर करना चाहता हूं मैं, Maharashtra के सामने स्पष्ट था, पूरा Maharashtra ये जानता था कि आने वाले समय में देवेंद्र जी ही मुख्यमंत्री होंगे Maharashtra के। उसी वजह से वोट जो है शिवसेना को मिला और उसी वजह से वोट जो बीजेपी को मिला।
तो शिवसेना को
अब रही बात, सुनिए, अब मैं क्लियर कर रहा हूं, रही बात की शिवसेना ने क्या सोचा है, किसने उसके साथ धोखा किया है, किसने उनको बरगलाया, ये शिवसेना जाने या बरगलाने वाले लोग जाने। हमने तो फिर Maharashtra की जनता का एक बार सर्वे किया और 90% जनता ने सहमति जताई कि बीजेपी को आगे बढ़ के सरकार बनानी चाहिए, और तब इतना समय देकर सबको मौका देने के बाद इस सरकार का गठन किया है।
और स्पष्ट किया।
तो सोची समझी साजिश के तहत आपने शिवसेना का विकेट गिराया है।
आपके कहने से साजिश नहीं होगी कुलदीप जी, आपके कहने मैं स्पष्ट कर रहा हूं बार बार, मैं आपको बार बार बता रहा हूं कि हमने लोकतांत्रिक तरीके से बताया।
हिंदुत्व की पिच पर आपने शिवसेना का विकेट गिराया है या हिंदुत्व की पिच पर शिवसेना हिट विकेट हुई है? नहीं, कहा यह भी जा रहा है कि सोची समझी साजिश के तहत शिवसेना का आपने हिंदू पिच पर विकेट उखाड़ दिया।
और रही मैंडेट की बात, और सोची समझी या जब हम सरकार चला रहे हैं तो रणनीति तो हमारी होगी ना। जब पूरे देश में हम आज की तारीख में 20 प्रदेशों को डिस्टर्ब कर रहे हैं, 20 प्रदेशों में हमारी सरकारें ऊपर फलस जा रही हैं और देश में हमने सोपड़ा साफ कर दिया 60 साल की सरकारों का, जिन्होंने 60 साल तक इस देश का जो है सत्यानाश करते आ रहे हैं, तो फिर हमारी जिम्मेदारी नहीं बनती।
वो कह रहे हैं कि हिंदुत्व पर, लोग ये भी कह रहे हैं कि देखिए, आरोप ये भी लग रहे हैं कि हिंदुत्व के पिच पर भारतीय जनता पार्टी अकेले खेलना चाहती है, हिंदुत्व की पिच पर।
हमने कर्नाटका में जवाब नहीं दिया क्या? लेकिन मौका देने के बाद जवाब दिया हमने, मौका नहीं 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 नहीं।
आपने इसलिए मुंह नहीं खोला, आप चाहते ही नहीं थे, आपने पूछा तक नहीं कि मुख्यमंत्री छोड़िए, आपको डिप्टी सीएम, आपको ये मंत्रालय वो मंत्रालय, इस तरीके से सरकार बन सकती है।
देखिए, मैं
आपका कोई स्टैंड दूसरा हो सकता है, गेम प्लान बी हो सकता है। आपने कुछ भी डिस्कस नहीं किया क्योंकि आप चाहते थे कि अब हिंदुत्व की पिच पर शिवसेना ना खेले, वो खुद हिट विकेट हो जाए, हम खेले खुलकर।
मैं स्पष्ट कर देना चाह रहा हूं, मैंने अरे कुलदीप सर, मैंने क्लियर कहा है कि हमने जो चुनाव लड़ा है जनता के बीच में, कोई डिबेट्स आप निकाल के देखिए पूरा चुनाव का, कोई कहीं से कहीं तक कहीं शिवसेना के मुख्यमंत्री का नाम आपने सुना चुनाव में?
लेकिन शिवसेना ने 3-4 बार वो वीडियो जारी किए हैं जिसमें 50-50 नहीं, खाली देवेंद्र एक लाइन में कह रहा हूँ, उस वीडियो नहीं वो वीडियो में वो दिख रहे हैं, वार्तालाप में 50-50 का मामला उठता हुआ दिख रहा है वो।
देखिए अब मैं कह रहा हूं राहुल लाल जी, वो वीडियो कर सकते हैं, वो अंदर की बातें कर सकते हैं, उनका अधिकार है। अब वो हो सकता है अपने आप को ठगा महसूस कर रहे हो, कहीं ना कहीं से उनको आश्वासन था। लेकिन Congress की इस मामले में मैं ना बुराई कर रहा ना तारीफ कर रहा कि कहीं ना कहीं शिवसेना को ऐसा घेर के रखा कि वास्तव में वो जो आज आंसू तो निश्चित बहा रही होगी, मुझे कहने में कोई गुरेज नहीं है।
संदीप चौधरी जी, जिस तरीके से बार बार शिवसेना ये कह रही थी कि हमारे साथ धोखा हुआ है, भारतीय जनता पार्टी ने जो हमारे साथ वादा किया वो गलत किया, इसलिए हम बीजेपी का साथ छोड़ रहे हैं, ये कितनी गलत स्टेटमेंट है अपने आप में।
और ये नीति के तहत था।
आपने सिर्फ क्या भारतीय जनता पार्टी के साथ समझौता किया था कि ऐसा होगा तो हम सीएम बनेगा हमारा कैंडिडेट? क्या आपने जनता के साथ समझौता नहीं किया था? आपको लगता है कि आपके साथ बीजेपी ने धोखा किया था, लेकिन आप तो जनता के साथ धोखा कर गए। जनता के साथ धोखा नहीं करते आप, अगली बाजी जो है बीजेपी के साथ नहीं खेलते, वो ठीक रहता। लेकिन आपने अपनी खातिर कि हमारे साथ धोखा हुआ है, आपने जनता के साथ धोखा कर दिया।
कुलदीप जी, मैं ये मानता हूं कि शिवसेना ने बहुत बड़ी गलती की है और कहीं ना कहीं एक को कहते हैं ना अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारने वाली बात, यहाँ शिवसेना ने तो अपना पैर ही कुल्हाड़ी पे पटक दिया है ये गलती करके। वो अपने लोगों के लिए काम कर सकती थी, बीजेपी के साथ मिलकर चल सकती थी और जो एक शुरुआत बाला साहब ठाकरे ने की थी उसको आगे निभा सकती थी। आप यहाँ पे एक चीज नोटिस कीजिए कि जो बाला साहब ठाकरे ने शिवसेना की एक छवि बनाई थी, हिंदुत्व की छवि बनाई थी, कहीं ना कहीं वो एंटी मुस्लिम बोलते थे या उनका इस तरीके का प्रोजेक्ट रहता था वो जो करते थे उस चीज की। लेकिन Congress और एनसीपी ने पहले तो शिवसेना को उसके स्टैंड से नीचे गिरा दिया। उन्होंने वीर सावरकर के खिलाफ इनको बुलाया, जिसके नाम पे शिवसेना ने अपनी पहचान बनाई राजनीति की। मुस्लिम आरक्षण के मामले पे इनकी सहमति जतवाई, मतलब बिल्कुल Congress के इक्वल और एनसीपी के इक्वल ले जाके शिवसेना को खड़ा कर दिया, वहां से बात शुरू की। तो जो उसका अपना एक वोट बैंक था Maharashtra के अंदर, मराठा लोग जो उनके अंदर एक हिंदुत्व है या राष्ट्रवाद है, अब वो पूरा वोट बैंक जो अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहा था, अगर आज आप इलेक्शन कराते हैं तो शिवसेना का जो हिंदुत्व वाला, जो Maharashtra के लोगों का एक राजपूतों की तरह एक अलग रुतबा रहता है जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ रहता है, वो कहीं ना कहीं शिवसेना को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी की तरफ चला जाएगा अगर आज भी चुनाव हो जाए तो।
तो आपको लगता है कि दरअसल भारतीय जनता पार्टी के जो केंद्रीय मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद, जिस तरीके से उन्होंने कहा कि इस बार बीजेपी का ही सपोर्ट बेस था जिसके बिहाफ पर शिवसेना को 56 सीटें हासिल हो गई थी, अगर ऐसा नहीं होता।
बिल्कुल कुलदीप जी, बिल्कुल कुलदीप जी, मैं इस बात से सहमत हूं, मानता हूं इस बात को। और इसके साथ साथ यहाँ जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि शिवसेना ने अपना पूरे तरीके से अपना सफाया करवा लिया है Congress के और एनसीपी के इक्विवेलेंट खड़े होकर, और पूरा जो गेम है वो एनसीपी ने खेला है यहाँ पे। अभी आप देखिए एनसीपी के हाथ में बॉल है, अगर बीजेपी जरा भी उसको परेशान करने का काम करेगी या कोई भी ऐसा काम करेगी जो पवार साहब या एनसीपी के खिलाफ होगा, वो एक मिनट में उसको रोक सकते हैं, क्योंकि उनके संबंध ना Congress से खराब है ना उनके शिवसेना से खराब है, वो उसकी भी सरकार बनवा सकती है। तो सरकार जो चलाने का काम करेगा, चेहरा फडणवीस का होगा, बीजेपी का होगा, लेकिन सरकार शरद पवार चलाएंगे, चाहे Congress की आ जाए चाहे बीजेपी की आ जाए।
अच्छा, कितना वक्त और लगेगा, कितना वक्त और लगेगा, कितना वक्त और लगेगा जब शिवसैनिक पवार साहब को गालियां देते नजर आए?
और आपको एक चीज बता दूं, आप देखेंगे शिवसेना के खिलाफ बीजेपी बोलती मिल जाएगी, Congress के खिलाफ बोलती मिल जाएगी, आप मुझे एक स्टेटमेंट नहीं दिखा पाएंगे। अगर कोई नेता शरद पवार के खिलाफ कुछ गलत बोलता मिल जाए, एक स्टेटमेंट नहीं मिलेगा आपको।
तो सिद्धांतों की राजनीति को तिलांजलि दे दी जाए।
यानी जो आप सवाल आप पूछ रहे हैं कुलदीप जी,
अब ये माना जाए कादरी साहब, फिर क्या आप दोबारा से आप करेंगे गठबंधन? आगे से एनसीपी के साथ आपका गठबंधन रहेगा?
देखिए,
शरद पवार साहब को उतनी तवज्जो देंगे आप?
भविष्य के बारे में तो कुछ भी नहीं बोला जा सकता। यही एनसीपी है जिस पर ईडी के छापे पड़ रहे थे, दुनिया भर की ये बुराइयां कर रहे थे, सब कुछ कर रहे थे, और आज ये हाल है। तो ऐसे भविष्य के बारे में क्या होगा उसको कोई भविष्यवाणी करने का मुझे हक नहीं है।
हक तो नहीं है, लेकिन भविष्य में आप क्या सोच पा रहे हैं उस पर भी आप सहमति नहीं बना पा रहे हैं। सबसे ज्यादा आपके साथ कोई अगर यूं कहें कि सबसे ज्यादा बड़ी कमी कोई ये होगी, क्योंकि अब जो आने वाले इलेक्शंस है, चुनाव है, मुझे उसको लेकर चिंता हो रही है। Congress का स्टैंड किसी मुद्दे पर कभी क्लियर नहीं।
देखिए, Congress का स्टैंड बिल्कुल क्लियर है और Congress को इसमें ना कहीं घाटा है, आपको नजर आ रहा होगा, कोई नुकसान नहीं है Congress को। ये अब वोटरों को ही समझना पड़ेगा। जो लोग अपने खुद के सहयोगी, जो बाला ठाकरे के पैर छुआ करते थे जाके, उनकी छत्र छाया में रह के वहां सरकारें बनाने के सपने देखे थे, आज उनके पुत्र के साथ जब ये हाल करा है तो दूसरों को क्या दे सकते हैं? ये बड़ा गंभीर विषय है। तो ये सब जनता देख रही है। इलेक्शन आएगा तो अब की बार अगर Maharashtra में जब भी इलेक्शन होगा तो Congress का वोट प्रतिशत ही नहीं बढ़ेगा, Congress अपने बलबूते पर सरकार बनाएगी।
नहीं तो फिर ऐसी पार्टी को क्यों वोट देंगे जो अपनी सरकार उन्हें अगर बहुमत दे भी दिया जाता है वो अपनी सरकार ही नहीं बचा पाती, वो कर्नाटक में अपनी सरकार नहीं बचा पाती, गोवा में अपनी सरकार नहीं बचा पाती।
क्या जनता ने कर्नाटक में Congress को इतना वोट दिया था जो हमारी सरकार अपने बलबूते पे बनती?
अब ऐसी सरकार बनाना चाहेगा कोई दिल्ली में?
क्या Maharashtra में दिया था?
हम्म हम्म हम्म
पंजाब में हमारी सरकार चल रही है, मध्य प्रदेश में चल रही है, नहीं चल रही है?
नहीं अकरम जी, लेकिन एक चीज तो मानना, नहीं अकरम जी, लेकिन एक चीज तो मानना पड़ेगा कि आप निर्णय लेने की गति प्रक्रिया काफी धीमी है आपकी, क्योंकि देखिए
आप बताइए ना।
स्लो प्रोसेस
भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से तीव्र गति से कर रही है वो आपकी प्रतिद्वंदी है, वैसे में Congress को भी अपने निर्णय प्रक्रिया को बहुत, आप कभी तो उहापों में थे कि हमें सरकार बनानी है कि नहीं बनानी है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की बात मत कीजिए। अंग्रेजों के टाइम में यही लोग कहते थे कि हम तो आर्य हैं, बाहर से आए हुए हैं, हम तुम्हारे ही डीएनए है।
नहीं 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 देखिए बीच नहीं जैसे नहीं कादरी साहब देखिए मेरा सवाल
और मुगलों के टाइम में डीएनए बदल गया था और फिर आज डीएनए फिर बदल गया, तो इस डीएनए की बात ही मत कीजिए हमारे सामने।
नहीं, कादरी साहब देखिए आप
हमारी आइडियोलॉजी, हमारे उसूल और सिद्धांत हैं। अगर इतना टाइम लगा तो हमारी कहीं ना कहीं अंडरस्टैंडिंग बन नहीं थी कि हाँ ठीक है, हमारे बड़े मतभेद रहे हैं, लेकिन अब हम साथ साथ कैसे चलेंगे।
तो
नहीं देखिए वो तो ठीक है, लेकिन आप इतना धीमी गति में लेंगे तो फिर तब तो आप कादरी
लेकिन अगर आप उससे वो डीएनए बार बार बदलता रहता, उससे हमारी मुकाबला मत कीजिए
नहीं, पर अकरम साहब ये
साहब सवाल
वक्त और हालात के हिसाब से।
बताइए, अकरम साहब ये बताइए ना कि अब शरद पवार जी से आप गठबंधन कब तोड़ने जा रहे हैं?
ये उठता है ना
देखिए, शरद पवार जी का भी स्टैंड क्लियर नहीं हुआ है, कौन गद्दारी कर जाए इसमें कोई पता नहीं है।
वो तो जैसे Congress का नहीं है वो तो नहीं करेंगे, उनकी तो सियासत है, लेकिन आप बिना सियासत के मारे गए।
शरद पवार जी का स्टैंड अभी क्लियर नहीं हुआ, लेकिन छुपेगा भी नहीं, क्लियर हो जाएगा, उसके बाद ही कुछ इस पे बात होगी।
कुलदीप जी, देखिए यहीं पे शरद पवार नजर आते हैं। देखिए आप अभी एक आपने काफी अच्छा एक सवाल पूछा था कुछ देर पहले कि आखिर शिवसैनिक कब गाली देते हुए नजर आएंगे इनको शरद पवार को। वो घड़ी आने में भी लंबा समय लगेगा, क्योंकि वो उन्होंने जो रणनीति बनाई है वो सबों के सामने में अच्छे बने हुए हैं ना, तो भाजपा के लिए बुरे हैं, उनके साथ तो सरकार बन रही है, इसलिए उस वाले मामले के लिए उन्होंने एक नया थ्योरी दे दिया कि AjitPawar ने विद्रोह कर दिया, घर में विद्रोह हो गया,
आने नहीं देंगे।
पिछले 15 से 20 दिन या महीने भर की जो कवायद है उसमें शिवसेना का ही मुख्यमंत्री होगा, शिवसेना का ही मुख्यमंत्री होगा, शिवसेना का मुख्यमंत्री होगा। ये देखने के लिए आंख भी तरस गए, कान भी तरस गए। खैर कान तो नहीं तरसे, वो तो बार बार सुन लिया, आंखें तरस गई। और कल पता लगा कि UddhavThackeray शिवसेना के सीएम हो सकते हैं। थोड़ा अच्छा भी लगा, कुछ फ्रेश चेहरा हमें देखने को मिलेगा। और सुबह होते होते सारी कहानी पलट कर रह गई।
वही बोले तो इसलिए ये इसलिए ऐसा ये स्थितियां नजर आ रही हैं कि बीच में मुख्य किरदार शरद पवार हैं। शरद पवार जब किरदार हैं तो अप्रत्याशित चीजें नजर आएंगी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया पूरे पैनल का, यहां पर आए, डिस्कशन की, चर्चा की और देखा हमने कि एक जो महानाटक हुआ उसका अंजाम आखिरकार क्या हुआ, अप्रत्याशित अंजाम। चलिए दीजिए इजाजत, बाकी खबरों के लिए भी बने रहिए आप R9 TV के साथ। नमस्कार।